ग्वालियर पुलिस अदिक्षक, ग्वालियर नवडीद भसीन की निर्देशन और अधिरिक्त पुलिस अदिक्षक मज़े निविरिता गुपता और रवी भदोरिया के कुशल मार्ग दर्शन में हजीरा थाना इंचार्ज टी एस आई अभिलाग सिंग तोमर के नेतरत्व में हजीरा पुलिस टीम ने हत्या के प्रयास के दो आरूप्यों को मुगवीर के सूचना पर आरूपी अंकुष तोमर और फफरारी पुत्र राम निवास तोमर उम्रतेश बर्श निवासी निवासी निव काँच मील और निटन जादोन पुत्र मेश तिंक जादोन निवासी काँच मील को नवीन पार्क से हिरासत में लेकर बदमाश अंकुष तोमर और फफरारी के कबजे से एक कट्टा 315 बोर और एक जिंदा राउंड पुलिस ने जबत किया पुलिस्त के अनुसार अंकुष और फरारी और नितन जादोन शातर आदतन अपरादी हैं, इनके व्रोध कई अपराद पंजिबद हैं, इन्होंने रंग बाजी और शेत्र में वर्चस्प स्थापित करने के लिए घटना घटित की थी, शेत्र में ये भै और आतंक स्थापि कि अमरा था, उसने बाद तुम दारूपी के आया था, तो हमने थपड़ माद दिया था, तो इसी वात को लेकर के उनने उसमें कट्टे से फायर किया, तो दीपुतमर गेट के भी शब गया और गोली जो है, अंदर दीवाल पर लगी और फिर दोनों भाग गए, कल दिनांक पंद्राइक भी इसको दोना रोपियों गर्पदर किया है, और फ्राडी तुमर से पूस्ताश के बाद, आज दिनांको एक कट्टा एक जिन्दा कार्तुस बरामत किया गया है